बहाली की बार बार घोषणा कर रही है, नौजवानों को सपना दिखा रही है, तो क्यों नहीं इन अभ्यर्थियों को वो घोषित करते हैं कि इसकी हम बहाली करेंगे? इनके साथ लाठीचार्ज और अत्याचार क्यों हो रहा है?
नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। शीतकालीन सत्र शुरू होते ही नेता प्रतिपक्ष bihar विधानसभा के विजय कुमार सिन्हा एक्शन मोड में आ गए हैं। लगातार सीएम नीतीश कुमार पर हमलावर हैं। आपको बता दें कि जिस तरह से शिक्षक अभ्यर्थी लगातार सड़कों पर हैं, उनकी मांग को लेकर एक बार फिर से विजय सिन्हा सरकार पर जोरदार हमला बोला है। विजय सिन्हा ने कहा है कि अगर सदन की कार्रवाई के दौरान ही नोटिफिकेशन जारी नहीं किया जाता है तो BJP इसके लिए बड़ा आंदोलन करेगी। सुनवाते हैं आपको कि क्या कुछ कहना है bihar विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा का।
विशेष कमेटी के प्रतिवेदन जो एमकेसीएल कंपनी से संदर्भ में है, जिसमें कई करोड़ का घोटाला का मामला है, उसके संदर्भ में आचार समिति के प्रतिवेदन के संदर्भ में पहले भी हमने आग्रह किया था सदन शुरू होने के पहले विषय सूची में सम्मिलित करने के लिए, और आज देख रहे हैं कि आज भी नहीं आया। कल के विषय सूची के संदर्भ में माननीय विधानसभा अध्यक्ष जी को मैं एक पत्र भी लिखा है कि कल के विषय सूची में वो सम्मिलित करें। दूसरा है कि टीईटी, CTET और एसटीईटी उत्तीर्ण अभ्यर्थी जो कई दिनों से आंदोलन कर रहे हैं, उनके विषय गंभीर हैं, जुनून है। सरकार बहाली की बार बार घोषणा कर रही है, नौजवानों को सपना दिखा रही है, तो क्यों नहीं इन अभ्यर्थियों को वो घोषित करते हैं कि इसकी हम बहाली करेंगे? इनके साथ लाठीचार्ज और अत्याचार क्यों हो रहा है? इन तमाम मुद्दों को लेकर सरकार कई बार उन लोगों के साथ मिली भी है। हम लोगों ने भी इस मामला को सरकार के संज्ञान में दिया है, आप लोगों के माध्यम से भी। सरकार गंभीरता से इनके विषय को ले और घोषित करे चलते सत्र में कि इनकी समस्या का समाधान कब करेंगे।
बीपीएससी के अंदर जो घोर अनियमितता व्याप्त है और परीक्षा के अंदर जो भ्रष्टाचार वहाँ बैठे हुए पदाधिकारी आयोग के सदस्य के ऊपर जो आरोप लगाया गया है, सरकार क्यों संज्ञान नहीं ले रही है? प्रतिभा का हनन कर और आयोग की विश्वसनीयता को घटाने का खेल क्यों हो रहा है? ये तीन विषय को लेकर हम लोग सरकार से आज भी मांग किए हैं। एक विषय तो विधानसभा अध्यक्ष से जुड़ा है, जहां हम देंगे, आग्रह करेंगे कि आपने पिछले बार आसन से कहा था कि हम इसको उचित समय पर रखेंगे, तो ये सत्र जब विधिवत रेगुलर सत्र जब शुरू हो गया है तो किस दिन आए, उम्मीद कर रहे हैं कि इसी चलते सत्र में दोनों प्रतिवेदन वो जरूर उपस्थापित सदन पटल पर करेंगे और बहाली नियुक्ति के नाम पर वर्गलाने का, यहाँ के युवाओं को भरमाने का और उसके आंदोलन को, उसकी आवाज़ को दबाने का खेल बंद करे सरकार। और सरकार अगर जो ये खेल नहीं बंद करेगा तो इनके विरोध में सड़क से सदन तक पूरी ताकत से आंदोलन होगी। मेरा विषय है प्रतिवेदन सदन पटल पर उपस्थापित करें, क्योंकि जीरो टॉलरेंस भ्रष्टाचार के नाम पर बार बार मुख्यमंत्री जी दोहराते हैं। ये एमकेसीएल कंपनी सिर्फ श्रम श्रम संसाधन विभाग स्किल डेवलपमेंट से जुड़ा नहीं है, इनका डोमेन स्किल हर विभाग के अंदर, नगर विकास, स्वास्थ्य विभाग, कृषि विभाग, कई विभाग के अंदर, यहाँ तक कि विधानसभा के अंदर भी एमकेसीएल के द्वारा जो खेल खेला गया है, इन तमाम के अंदर जो घोटाले का वातावरण बना है, इस मामला पर आप संज्ञान लें। और अगर जो आप ईमानदारी के साथ जीरो टॉलरेंस करप्शन पर लाना चाहते हैं तो सदन पटल पर रखें, खाना पूर्ति न करें या उसको वर्गलाने का, घुमाने का खेल न खेलें, और नहीं तो सीबीआई को इसको सौंप दें इस मामला को।
तो सुना आपने कि क्या कुछ कहा है। आपको बता दें कि यही नहीं, विजय कुमार सिन्हा ने कहा कि जिस तरह से bihar में लॉ एंड ऑर्डर ध्वस्त हो चुका है, अपराध भ्रष्टाचार लगातार बढ़ता जा रहा है। ग्राफ अगर देखा जाए तो महागठबंधन की सरकार बनने से और भी उसमें तेजी आई है। लेकिन देखने वाली बात होगी कि जो शीतकालीन सत्र की का शुरुआत हुआ है, यह सत्र काफ़ी छोटा है लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस पर बस इतना ही, बने रहिए News4NAtion के साथ। धन्यवाद।